ये next topic is line incline to both the reference plane. हम लोगों ने जो लास्ट टाइम पढ़ा था वो तुम्हारा क्या था, line parallel to VP, perpendicular to VP या फिर इंक्लाइन टू सिंगल प्लेन। यहाँ पे आप पढ़ोगे line incline to both the reference plane. Okay, before we start this topic आपको कुछ चीज़ मालूम होना चाहिए, जैसे कि आपको एक लाइन दिया हुआ है which is parallel to VP but incline to HP. थोड़ा सोचो उसको कैसे हो सकता है। Line is parallel to VP and incline to HP, तो उसका फ्रंट व्यू क्या होगा, आपका ट्रू लेंथ के बराबर होगा, लेकिन उसका टॉप व्यू तुम्हारा क्या होगा, रिड्यूस्ड रहेगा। ठीक है, वैसे ही जब आपके पास कोई लाइन दिया हुआ है which is incline to VP parallel to HP, तो उस केस में तुम्हारा क्या रहेगा बताओ, आपका जो टॉप व्यू है वो तुम्हारा क्या रहेगा, ट्रू लेंथ के बराबर रहेगा, और फ्रंट व्यू आपको जो दिया रहेगा वो तुम्हारा क्या रहेगा, रिड्यूस्ड रहेगा। ठीक है, तो वो आपका था सिंगल प्लेन के लिए, रेफरेंस प्लेन के लिए। यहाँ पे आप पढ़ोगे बोथ द प्लेन के लिए। तो देखो उस केस में आपके पास क्या होना चाहिए, आप एक बॉक्स, दो बॉक्स, मतलब ऐसा बॉक्स बनाओगे, सात रो होंगे और दो कॉलम होंगे। यहाँ पहले आप क्या लिखोगे, ट्रू लेंथ लिखना, फिर front view, top view, theta, phi, alpha and beta. ये एंगल्स क्या है, ये सब क्या है, आपको सब बताऊंगा मैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक एग्जांपल लेते हैं। लेट सपोज आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, लाइन आपको दिया हुआ है ए बी, लाइन का नाम तुम्हारा क्या है, ए बी है। ठीक है, जिसका एक पॉइंट आपको दिया हुआ है, पॉइंट ए का आपको लोकेशन दिया हुआ है, जैसे कि मान लो ten M M above the H P and fifteen M M in front of the V P. देखो ऊपर दिखाया मतलब अबव होगा, आगे दिखाया मतलब इन फ्रंट होगा। ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे जो आपको बॉक्स दिए हुए ना, इसमें क्या होगा, आपको कोई तीन वैल्यू आपको दिया जाएगा। लेट सपोज आपको ट्रू लेंथ दिया हुआ है सेवेंटी एम एम, थीटा आपको दिया हुआ है थर्टी डिग्री और फाई आपको दिया हुआ है फोर्टी फाइव डिग्री दिया हुआ है। ठीक है, तो देखो उसको अपन कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप क्या करोगे, एक X Y reference line draw कर लेना। ड्रॉ कर लिए, let suppose this is X and this is Y. Okay, अब आप क्या करोगे, सबसे पहले आपको जो लोकेशन दिया दैट इज पॉइंट ए का आपको लोकेशन दिया टेन एम ऊपर और पंद्रह एम एम नीचे। तो यहाँ से आप चले जाओ ऊपर, टेन एम ऊपर चले गए, दिस इज ए डैश। ठीक है, और यहाँ से हम क्या करोगे, फिफ्टीन एम एम नीचे आ जाओगे। तो let suppose this is my A. Okay, हम लोगों ने यहाँ पे पॉइंट दिखा दिया। अब आप क्या करोगे, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना parallel to this X Y reference line. देखो हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया, सेम चीज़ को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ठीक है, अब आप क्या करना, देखो आपको दिया क्या, देखो इसको छोड़ के बाकी सारे वैल्यूज को आप चेक करना। पहले आपको दिया क्या है, थीटा फाई दिया है। थीटा कहाँ से होगा, यहाँ से होगा, हमेशा यहाँ से होगा।
This is theta. अब यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे एक लेंथ होगा जो क्या होगा, ट्रू लेंथ के बराबर होगा, that is given है सेवेंटी एम एम। तो आप क्या करना, यहाँ पे सेवेंटी एम एम का एक आर्क पकड़ के यहाँ पे ऐसे उसको कट कर लो, तो this is my B one dash, और इसका नाम होगा ट्रू लेंथ, जो कि हम यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे क्यों लिखा हूँ वो आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। ओके, अब तुम क्या करोगे, देखो तुमको फाइव भी दिया, फाइव क्या होता है, वीपी से एंगल होता है, ठीक है। तो वीपी से हम फोर्टी फाइव डिग्री लाइन लेके ड्रॉ कर दिए, देखो तो ड्रॉ कर दिया। अब आप क्या करना, सेवेंटी एम एम का एक आर्क पकड़ना यहाँ पर उसको ऐसा कर, यहाँ पे कट करना, तो this is my B one, ठीक है, this is B one. Okay, तो देखो आपके पास यहाँ बी डैश है और यहाँ पे आपके पास बताओ क्या दिया आपको, बी वन दिया। तो आप क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल ड्रॉ कर लेना, यहाँ भी एक हॉरिजॉन्टल ड्रॉ कर लेना, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल यहाँ ड्रॉ कर लिया। अब आप क्या करो, बी वन डैश को ए के रेफरेंस तक लेके आओ। देखो बी वन डैश को ए डैश के रेफरेंस तक लेके नहीं आया मैं, कहाँ तक लेके आया, ए के रेफरेंस तक लेके आया, because this is my true length. वैसे आप क्या करना, बी वन को पकड़ के बी के रेफरेंस तक नहीं, बल्कि A dash, sorry B one को लेके ए के रेफरेंस तक अपन नहीं आएंगे, बल्कि ए डैश के रेफरेंस तक आएंगे। तो, तो कैसा होगा ये, देखो ऊपर चला गया अपन, लेके आ गए ऊपर, ठीक है। तो ये अपना क्या हो जाएगा, देखो आपका this is a, तो let's suppose this is my B two. वैसे आपको देखो ये क्या आपको ए डैश दिया हुआ है, तो let's suppose this is my B two dash. Okay, अब देखो आप क्या करना, this is my phi angle ना, और ये अपने क्या होगा, ट्रू लेंथ दिया हुआ। ओके ओके, अब आप क्या करोगे, यहां से यहां तक का राउंडर पकड़ना, यहीं पे रखते हुए इसको ऐसा घुमा देना, ठीक है, ऐसा घूमेगा ये। वैसे आप क्या करना, यहां से यहां तक का राउंडर से मेजर करना, यहां पे इसको रखते हुए इसको ऐसा नीचे घुमा दो, ऐसा घुमा। तो देखो यहाँ पे जब आएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बी डैश हो जाएगा, और यहाँ पे जब आएगा तो आपको क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा। Now join this, this is, this is front view. Now join this, ये अपना बता क्या होगा, ये अपना टॉप व्यू हो जाएगा। अब देखो angle made by front view with the X Y या फिर एच पी, तो वहां क्या होगा बताइए, अल्फा होगा, ठीक है। वैसे ही angle made by top view with the X Y, तो वहां क्या होगा, ये बीटा होगा। कुछ समझे यहां तक?
ठीक है, अब देखो ये आपका जो फ्रंट व्यू बना ना, this will be of H B, ये आपका जो टॉप व्यू बना हुआ है this will be also of H B. True length जो आप बनाए थे यहाँ पे, यहाँ बनाए हो, that will be of two H pencil, X Y will be of two H pencil. बाकी आपका जितना काम है ये आपका ऐसा यहाँ पे आप ड्रॉ किए हो, दिस इज, uh, प्रोजेक्टर है ना, this is projection of A and A dash. वैसे आपको देखो यहाँ पे भी तुम्हारा कुछ बना हुआ है, ठीक है, ओके। यहाँ पे एक क्लू है जो आपको मालूम पड़ेगा कि आपका क्वेश्चन सही है कि नहीं, वो ये है कि जैसे ए और A dash same vertical line पे आता है, वैसे आपको बी और ये B dash same vertical line पे आना चाहिए। अगर ये लाइन वर्टिकल है, इस लाइन के परपेंडिकुलर है, इस एक्स वाई लाइन के अगर परपेंडिकुलर अगर ये होगा तो तुम्हारा ये क्वेश्चन एकदम एग्जैक्ट सही होगा, ठीक है, ओके। अब आप क्या करना, ये वैल्यूज जैसे देखो यहाँ पे फ्रंट व्यू आपको बचा हुआ है, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, टॉप व्यू आपको नहीं लिखा हुआ है, है ना, बाकी देखो वैल्यू आपको यहाँ नहीं लिखा हुआ है, इसको मेजर कर लो यहाँ से by the help of scale और चांदा जो भी है, इसको यहाँ पे लिखो, खत्म आपका आंसर फिर। Thank you. अब एक चीज इसमें और ऐड कर सकते हैं अपन, वो ये है कि how to draw H T and V T, ठीक है। एच टी और वी टी का आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आप इस एक्स वाई लाइन को थोड़ा एक्सटेंड कर लेना, ठीक है। देखो इसको पीछे लेके आ रहा हूँ, ठीक है, ओके। एच टी निकालो लेट सपोज, ठीक है। तो एच टी के लिए बताओ अपन क्या करेंगे, जो आपका फ्रंट व्यू दिया हुआ है तो फ्रंट व्यू क्या करो, एक्सटेंड करो up to X Y line, ठीक है। एच टी के लिए मैंने फ्रंट व्यू के एक्सटेंड किया up to X Y line, ठीक है। ये बताओ पॉइंट क्या हो जाएगा, दिस इज एच डैश, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, मैं एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है। वर्टिकल लाइन ड्रॉ किया which is perpendicular to this X Y line. अब आप क्या करना, जो आपको टॉप व्यू दिया हुआ ना टॉप व्यू क्वेश्चन में, इसको आप एक्सटेंड करो और इस लाइन तक छुआओ उसको। देखो ये कहाँ जा रहा है, यहाँ से आ रहा है, देखो तो यहाँ से आ रहा है, ध्यान से देखना एक ये आपका क्या हो जाएगा, एच टी, ठीक है। मैं क्या बोला, जहां पर आप एच टी केस में, आप एच टी केस में क्या करते हो, फ्रंट व्यू को आप एक्स वाई तक लेके आओगे, वहां से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना, फिर आप क्या करना, उस वर्टिकल लाइन पे इस लाइन को एक्सटेंड करना, ठीक है। जहां पे आके ये टकराएगा वो पॉइंट होगा, और वो तुम्हारा पॉइंट क्या होगा, एच टी होगा। वैसे आप क्या करते हो, वीटी निकालोगे, वीटी केस में क्या होगा बताओ, जो आपका टॉप व्यू रहेगा उसको आप एक्सटेंड करोगे up to X Y line, तो देखो यहाँ पे एक्स वाई लाइन पे टकराया है, देखो यहाँ पे। अब इसका नाम बताओ तुम्हें क्या हो जाएगा, स्मॉल we, ठीक है। अब क्या करोगे, यहाँ से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना, ठीक है, देखो वर्टिकल लाइन ड्रॉ किया मैं। अब देखो ये टॉप व्यू को अपन यहाँ तक लेके आए, यहाँ से वर्टिकल ड्रॉ किए। वर्टिकल ड्रॉ करने के बाद फ्रंट व्यू को यहाँ पे मैच करेंगे तो यहाँ पे टकराया ये चीज़, देखो तो यहाँ पे टकराया है, तो this is my, this is what, this is, this is V T.